हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टो शर्फ गैलरी और आज मैं बहुत इंट्रस्टिंग लेकर रही हूं जो कि हमारी पीजा और पास्ता सॉस की रेसिपी यह बहुत ही जल्दी बन जाता है और आप इसे एक महने तक स्टोर कर सकते हैं बॉटल में भरके और बहुत अच्छा बनता ह यहां पर मैंने पाइफ मीडियम टमात reper कर लिया था और यहां पर मैंने निकल रही हूं मैं इसके बीकर वात 최근 के बारे को पील कर देएटेस्स慢, जो मिक्सर हमें पीस लेना है तक हम मिक्सर पीसलियों को फूरी यह पर हम बनाइंगे पिल स्टो यह प्ति पिज्सा इस दिमनें में आये की आप Mr में ट्रॉब्लश्पून में बटर को मैल्ट कर लिया है और श्क्युमि दालीगे casos शुबंबेस कर मैम अध्यूब्लस्पून में सिद्स गार्लिक पर खोण पकाना है और इसके बाद में फिर हम गवीयम साइस में बारिक ब्रावन करना है फिर में हमारा पीसा बनाया हूँ प्री टमाटो से उबाल कर बकी तो इसमें हम दाल देंगे और इसे हम थोड़ा को करने अच्छा पिसमें हम दाल एक चमर्च नमाग एक चिलीफ्लेक्स यह और वन टेबल स्पून भर के विनिगर दालेंगे विनिगर से क्या होता है कि आप इसे लॉंग टर्म तक अप स्टोर कर सकते हैं एज़ प्रिजेवर्टिव काम करता है तो इन सब चीजों को हमें अच्छे से पका लेना है को करना है फिर इसके अंदर हम दालेंगे हमारा वन टेबल स्पून भर के टेमाटो कैचप इससे जो हमारे साउस का जो कलर जो है बहुत रेड अच्छा ओजाएगा और इसका जो टेज़ भी है वह डबल हो जाएगा फिर इसमें लास्ट में हम वापस से वन टेबल स्पून ऑब बटर दालेंगे और इसे हम पकाएंगे जब में नहीं तक पकाना है फिर अधिके हमारा जो सौण जो है डूबर रेडि हो चुका है अब जो है इसे बोचल में भर लेंगे और इस एक मेने तक हम इसे यूज़ कर सकते हैं ऐस पीजा बेज और पास्तर में सॉस डल कर इसे ही उसका सकते हैं तो चलिए इसे स्व्फ करते हैं हमारे रेसिपी को और आपको पसंना आए तर जरूर मेरी रेसिपी को ये लाइक केजे, कमेंड केजी और सस्क्राइब केजी हमारी हमारे चानलstäख gallery thank you friends